गूप मर्निंग डियर स्टुडेंट्स। आज हम इंटर्मीडियेट के प्रेट्री सेक्षन के पांचमें शैप्टर जिसका नाम है रोड़ साइड इस्टेंट ए रोट साइड इस्टेंड इसको लिखा है रावर्ट फ्रास्ट ने आप जानते हैं रावर्ट फ्रास्ट जाने माने अमेरिकन लेखक है ट्वेंटीन संचुरे के इनका लाइफ इस्वान 1874 से 1963 था रावर्ट फ्रास्ट ने चरित्र के बारे में लोगों के बारे में भुद्रस्यों के बारे में मानों की कठनाईयों के बारे में उनके भय के बारे में और उनकी चिंताओं के बारे में चित्रड किया है यह पोएम ए रोट साइड स्टेंड सड़क के किनारे एक छोटी सी दुकान रोट साइड स्टेंड सड़क के किनारे एक छोटी सी दुकान आप फोटो में देख सकते हैं यह सड़क के किनारे छोटी-छोटी है जिनको रोट साइड स्टेंड कहा जाता है और आपने देखा रवर्ट फ्रास्ट का बहुत ही अच्छा लेखक सुन्दर सा चेहरा बहुत दीफ मीनिंग रखी है इन्होंने इस पोएम में इसी रोट साइड स्टेंड पर दुकंदार की व्यथा को इन्होंने चित्रित किया है इस पोएम में तो चलते हैं सीधे पैसेश की और और देखते हैं पहला पैसेश पैंसिल पैन कलम लेकर के वैठा करिये किताब जहां कठिल लगता हूं वाँ वर्ड मीनिंग भी नोट कर लिया करिये ऐसे तो मैं वर्ड मीनिंग पहले भी वेज देता हूं लिक करके लिकिन फिर भी देख लिया करिये आप साब दा लीटिल ओल्ड हाँस वास आउट विदिद मियटल नीव सेड छन उजटा सा पूराना घर सेट यूह फार ॹन निखल जह बाठर निकला हूा था शन कथैसे नए नाइभ के आउट에서 ऑनल je इनफ्रेंटो सामने एड़ दा इसाफ रोड सड़के किनारे शड़के किनारे सामने पुराना सा मकान था उस पर एक नई सेट डाल करके उसके भाग को आगे बढ़ा दिया गया था वेर दा ट्रेफिक स्पेड ये उस अस्थान पर किया गया था जहां से ट्रेफिक स्पेड यातायात तेज गतीस में जाता था गुजरता था दिखा आप हाईवेकंस के किनारे की यातायात को बहुत तेजी के साथ चलते रहते हैं A roadside stand, एक सड़क के किनारे की दुकान, that too pathetically paid, that too pathetically, जो बहुत ही दैनी प्लेड, निवेदन करना, सड़क के किनारे की छोटी सी दुकान, जो बहुत ही दैनी दसा में होती है, वो निवेदन करती है, It would not be fair to say far a dollar bread, ये कहना उचित नहीं होगा, कि far a dollar bread, कि वे भीख मांगते हैं, ये कहना उचित नहीं होगा, लेकिन वे छोटी सी दुकान रखते हैं, और लोगों से निवेदन करते हैं, कि उन से वस्तुमें खरीदें, लेकर कहता है, ये कदाप उचित नहीं होगा, कि वो खेरात में दान मांगते हैं, भीक मांगते हैं, ऐसा कहना उचित नहीं होगा, बलकि इसलिए दुकान रखते हैं, कुछ धन उन्हें कैस के रूप में प्राप्त हो सके, फुज फ्लो सपॉर्ट्स दफ लावर अफ शीटीज, जिसका फुज फ्लो प्रवाफ सपॉर्ट्स सहरा देता है, दफ लावर अफ सीटीज, शहर के लोगों को, फ्लावर अफ सीटीज का मतलब सहर के फूल नहीं है, यहां तो वर्ड टु वर्ड फूल होता है लेकिन फूल का मतलब है सहर के लोगों का प्रवाह जो होता है धन का उसको सहारा देता है उस धन को पाने के लिए ही यह सड़के किनारे छोटी-छोटे से स्टेंड बनाते हैं दफ्लावर अफ सिटी इस फ्रम सिंगिंग एंड वेदरिंग फैंट जो यह धन है सहर का यह सहर के जीवन को दूबने से मुर्जाने से नस्ट होने से बचाता है उस धन के प्रवाह की लालसा लेकर के यह ग्रामीड छेतर के लोग छोटी-छोटी सी इस तैंड बना लेते हैं दब पॉलिस्ट ट्रैफिक पास्ट विदे माइंड अहेड दब पॉलिस्ट ट्रैफिक सुसंकृत यातायात और इन बड़ी-बड़ी गाड़ियों में चलने वाले लोग सिष्ट माने जाते हैं सुसंकृत माने जाते हैं लेकर कहता है पॉलिस्ट ट्रैफिक पास्ट ये यातायात का जो सुसंकृत लोगों का समू है पास्ट विदे माइंड हेड वे अपने मस्तिस्क को ध्यान में रखकर आगे चले जाते हैं और इफ इवर और साइड लौमेंट वे या असपास देखते ही नहीं हैं उनके मस्तिस्क में सिधा लख्ष होता है अगले सहर में जाने का या जिस सहर में जाने का बस उसी लख्ष को रखके हुए अपने धुन में आगे पढ़ते चले जाते या कभी एक पल के लिए किसी का ध्यान जाता है दिन आउट अप सौर्ट्स तो वे नाराज हो जाते हैं क्योंकि जहां पर ये छोटी-छोटी दुकाने बनाई हो गई होती हैं अप हैविंग दा लैंड इसकेप मारड वहां का भूद्र से नस्क होता हुआ परतीत होता है विद आर्टलस पैंट क्योंकि ये ग्रामीड परिवैस के लोग हैं अच्छे कलात्मक ढंग से पैंटिंग नहीं करते हैं उनकी पैंटिंग्स बहुत सस्ती हैं अपनी दुकानों को बहुत अच्छे से रंग रोंग नहीं करते हैं बलकि साधन किस्म से सजाने का जो परियास करते हैं ये उनको खराब लगता है कि इनों ने सुनदर भूद्रस्ति को नस्ट कर दिया है आप्साइन गैट इन टर्न रांग एस टर्न रांग और उन चिन्नों से भी नाराज होते हैं जो न मतलब नार्थ मोड के लिए और आस मतलब साउथ टर्न के लिए लगाये होते हैं वो भी गलत लगाये होते और आगे देखाएं आफर्ड पर सेल वाइल्ड वेरीज वाइल्ड वेरीज फॉटो देखिएगा इन उड़न क्वार्ट्स लकड़ी के बने हुए पेटियों में तर लेखा कहता है कि ये जो छोटी-छोटी दुकाने हैं ये ग्रामीड परिवेस के लोगों की हैं वे ग्राम पर तैयार की हुए वस्तूओं को बेचने के लिए स्टैंड बनाये हैं और उनमें जंगली कि बेरों को लकड़ी की बनी हुए पेटियों में ब्हीचते हैं आर कुरुक नेग्ड गोल्डेन स्क्वैस कुरुक नेग्ड अथ्वा कुरुक नेग्ड मुड़ी हुई गरदन वाले गोल्डेन स्क्वैस एक सब्जी होती है गोल्डेन स्क्वैस फोटो में देखिएगा मैंने डाला इसमें यह गोल्डेन स्क्वैस है सुनेरे किस्म की होती है उसकी उपर का हिस्सा थोड़ा सा मुड़ा होता है तो लेका कह रहा है और क्रुग्ड निक्ड गोल्डेन स्क्वैस विद सिल्वर वार्ट्स गोल्डेन स्क्वैस को सब्जी है उसको पेटियों में पैक करके रखते हैं बेचने के लिए वित सिल्वर वार्ट्स उस पर चानी जैसे उभार दिखाई पड़ते हैं और ब्यूटी रेस्टीन ब्यूटीफुल माउंटेल सीन या सुन्दरता सुन्दर परवती द्रस्य पर आकर ठारती है तो इन द्रस्यों को देखकर नाराज हो जाते हैं इन छोटी छोटी वस्तुमों को देखकर के वे नाराज होते हैं को कभी खरीते नहीं हैं इन ग्रामेड लोगों ने ये सोच कर स्टेंड बन आया कि शायद इनकी विक्री होगी तो उनके हाथ में भी कुछ धन आएगा जिससे उनका भी कुछ भला होगा और अब चलते हैं सेकेड़ पैसेस की और एक दो बार पढ़िए बहुत अस्पस्ट है पोएम समझ में आ जाए तुम्हारे पास धन है बट यू वांट वी मीन लेकिन आप स्वार्थी बनना चाहते हैं आप कंजूस बनना चाहते हैं तो वाई कीप यूर मनी दिस क्रॉसली दिस क्रॉसली परेकट के अंदर लिखा गया है इसको नाराज होते हुए लेखा कहता है कि अगर आपके पास ध चाहते हुए उस धन का उपयोगी नहीं करना चाहते तो वाई कीप यूर मनी तो तुम यह मदन क्यों रखते हो और चले जाते हो यह धन रख करके चले जाते हो इससे क्या लाभ है अरी छोटे-छोटे दुकंदारों से सामान को खरी दिये और अपने धन को इन में भी वितर कीजिए the heart to the scenery would not be any complaint लेकर कहता है the heart to the scenery would not be any complaint जो द्रस्य के heart होने का चोटिल होने का विसे है इससे मुझे कोई सिकायत नहीं है so much as the trusting sorrow of what is unsaid so much as the trusting sorrow यह द्रस्यावली का जो अगात है इससे मुझे कोई सिकायत नहीं अरे मुझे तो सिकायत है इतने विश्वसनीता के साथ इनों ने अपनी दुकाने लगाई और परिणाम जीरो निकलता है तो उनका जो दुख है वो अन कहा है मुझे इसका दुख है here far from the city we make our roadside stand यहां far from the city सहर से दूर we make our roadside stand हम सड़क के किनारे अपनी दुकाने बनाते हैं and ask for some city money to feel in hand और चाहते हैं प्रयास करते हैं कि सहर का कुछ धन का प्रवाह उनके हाथों में भी आए to try if it will not make our being expand हमें कोसिस करना चाहिए वैसे हम जानते हैं कि इससे हमारे आस्तित का विस्तार नहीं होगा लेकिन हम कोसिस करते हैं and give us the life of the moving pictures promise that the party in power is set to be keeping from us and give us the life of the moving pictures और moving pictures के जीवन यानि चल चित्रों जैसा जीवन promise वादा किया जाता हम से चल चित्रों जैसा जीवन यापन करने का वादा किया जाता है that the party in power is set वादा कौन करता है जो पाल्टी सासन में होती है सत्ता में होती है वो सब जबाग दिखाती है लोगों को सबने दिखाती है कि मुझे ओट दो और हम तुम्हारे जीवन को आसान बना देंगे तुम्हारा भी जीवन उतना अच्छा होगा जितना की moving pictures में लोगों का होता है तो ये party in power का photo देखिएगा कैसे promise करते हैं लोगों से निता लोग अपने ओट को पाने के लिए is set to be keeping from us और सत्ता में party में हमारे लिए रखने के लिए कहा जाता हमसे वादा किया जाता कि हमको ओट रखो दो हम आपके जीवन को सरल बनाएंगे लेकिन आप जानते हैं हाकिकत में ऐसा कुछ होता नहीं है चलते हैं थार्ड पैसेज की और इसा तो ख़बर में आ रहा है ऐसा निूज में आ रहा है that all these pitiful kin कि ये सभी दैनिय सगे संबंधी are to be bought out इन सभी दैनिय सगे संबंधियों की संपत्ति को खरीदा जाएगा and mercifully gathered into living villages और दैनिय पूर्ण ढंक से इन्हे दैयापूर्वा कि इन्हे mercifully दैयापूर्वा gathered कत्रित किया जाएगा into living villages गाओं में दैयापूर्वा कि इन्हें रहने के लिए कत्रित किया जाएगा next to the theater and the store और इनके past theater भी होंगे नाट साला भी होंगे और बड़े-बड़े stores भी होंगे where they would not have to think for themselves anymore जहां इन्हें अपने बारे में और अधिक सोचने की कोई आउसकता नहीं होगी while greedy good doers जबकि लालची good doers भला करने वाले भला तो करना चाहते हैं लेकिन अपने स्वार्थ के लिए भला करना चाहते हैं इसलिए लेकिक कहता while greedy good doers beneficent beast of pray पस्मों का सिकार करने वाले लाव के लिए अठात ऐसे वोले बाले लोगों का अपने लाव के लिए सिकार करने के लिए swarm over their lives उनकी जीवन पर मडराया करते हैं जो लालची लोग हैं अच्छा करने के लिए लेकिन अपने लाव की स्वार्थ के लिए उनको भोले भाले लोगों को गाओं के लोगों को सिकार बनाते हैं और उन पर मडराया करते हैं their lives enforcing benefits और उनकी जीवन को दबाव डाला करते हैं कि आप अपनी संपत्य हमें दीजिये तो आपको लाव होगा और हम रहेंगे तो फिर आपको चिंता करने के कोई जरूरत नहीं है that are calculated to shoot them out of their wits that are calculated वे गढ़ना कर लेते हैं to shoot santa करना them out of their wits अपनी बुद्धि से वो गढ़ना कर लेते हैं कि कितना धन दे करके इन्हें सांत किया जा सकता है and by teaching them how to sleep they sleep all day and by teaching them और उन्हें यह सिखा करके how to sleep they sleep all day कि किस प्रकार वे दिन भर सोया करते हैं आप सीखिये जानिये मेरी तरह जैसे मैं दिन भर सोता रहता हूँ आप भी सोनेगे destroy their sleeping at night the ancient way जो प्राचीन तरीके से रात्र में सोनी की विधा है उसको वो नस्ट करते रहते इतना सब जबाग दिखाते हैं और दिन में सोने की आद़त को डालते हैं ताकि उनके रात की भी निदे समाब्त हो जाती हैं और बढ़ते हैं चाओते पैसेज की और जिन लोगों ने पहली बार मेरे चैनल को जोइन किया वो लाइक करें सेयर करें और चैनल को सबस्क्राइब करें चलिए देखें पैसेज नमबर फोर समटाइम्स आई फील माईसेल्फ आई केन हाडली वियर समटाइम्स आई फील लेखा कहता कभी कभी सकता हूं यह वैर्थ की बचकानी इक्षा के विचार को कभी कभी तो मैं बड़ी मुस्किल से सहन कर पाता हूं दा सैडनेस देट लर्क्स नियर दा ओपन विंडो अरे उदासी जो वहां छीपी रहती है नियर दा ओपन विंडो खुली हुई खिड़की के निकट देर देट वेट साल्डीन आलमोस्ट ओपन परिया जहां मैं सदयो खिड़की को खोल करके प्राथना करते रहते हैं और इंतजार करते रहते हैं कि शायद कोई गरहा का जाए और हमारी बस्तुमों को खरीद ले काहे का बेट करते हैं काहे की प्राथना और इंतजार करते हैं कि शायद कोई गाड़ी रुक जाए इस वर से प्राथना करते हैं कि गाड़ी रोग दीजिए तेज आवाज ब्रेकों की लगे और गाड़ी रुक जाए ताकि उनके एक कार की रुकने की आवाज सुनाई पड़े आप आल दा थाउजन्ट सेल्फिस कार्स तेट पास और हजारों स्वार्थी कारें उस रास्ते से गुजर जाती है एक गाड़ी रुकती है ये पूछने के लिए कि उनके वस्तुमों की कीमत क्या है कुछ लेता नहीं है केवल कीमत मुचता है और बैख हो जाता है इसलिए बैख हो जाता है कि ये ग्रामीन परवेश के लोग है इन्होंने जो उगाया है उसी को बेचने का परयास कर रहे है और जो उगाया है निश्धरों शे वो बहुत अच्छा नहीं है अच्छ अच्छे स्टोरों का नहीं है इसलिए वो उन्हें पसंद नहीं याता है कि वल दाम पूछ कर बापर ज़स चले जाते and one did stop और दूसरा भी रुकता था but only to blow up grass केवल घास को नस्ट करने के लिए in using the yard to back and turn around in using the yard उसके आहाते को अपनी गाड़ी को वापस मोलने के लिए परियोग करता है उसकी घास को नस्ट कर देता and another to ask the way to where it was bound तीसरा भी गाड़ी वाला रुकता है तो क्या पुछता है to ask the way to where it was bound ये रास्ता कहां के लिए जाता है केवल इतनी बात पुछने के लिए रुकता है सामान कोई नहीं खरिदता है and another to ask could they sell a gallon of gas एक चौथा भी रुकता है गाड़ी वाला तो पुछता है कि क्या आपके पास एक gallon gas है जिसका उपयोग हम अपनी गाड़ी में करते हैं चलाने के बेगाइस से चलती हैं गाड़ी आसी हैं जी पूछता है क्या आपके पास एक gallon gas है they could not this crossly वे नहीं रख सकते this crossly ले ख़ग फिर नाराज होते वे कहता है they had none उनके पास कुछ नहीं है did not it see क्या ये तुम नहीं देखते हो उनके पास कुछ नहीं है ले ख़ग नाराज होते वे कहता है क्या तुम्हें ये दिखाई नहीं देता है और देखते हैं इस चैप्टर का आंतिम इस्टेंजा नो नहीं in country money country money country means या गाउं और किर आगे आया है the country scale of gain country scale of gain यानि देश के लाव के इस्तर में गाउं का धन नहीं है नहीं देश के धन में गाउं के लाव के इस्तर का धन नहीं है अपेशित उत्थान की भावना और इन सासन के लोगों के द्वारा इन राजनितिक्यों के द्वारा गाओं के अस्तर को भढ़ाने का आपेचित भाव कभी भी नहीं पाया गया गाउं के अस्तर को बढ़ने का आपेचित भाव कभी भी नहीं पाया गया also the voice of the country seems to complain अथवा इसलिये the voice of the country seems to complain इन गाउं के लोगों की आवाज सिकायतें सुनने में आती हैं I cannot help owning ग्रेट रिलीव इट उड़ भी लेखक कैता, I cannot help owning, owning owner बनाना, मालिक बनाना लेखक कैता है, मैं मालिक बनाने में कोई मदद नहीं कर सकता ग्रेट रिलीव इट उड़ भी, लेकिन इससे मुझे बहुत रहत होगी to put these people at one stroke out of their pain अगर एक ही श्ट्रोक में, एक ही प्रहार में, इन लोगों के दर्दों को हमेशा हमेशा के लिए समाप्त कर दिया जाए तो निश्चत रूप से मुझे बहुत ही राहत होगी and then next day as I come back into the same, और फिर अगले दिन, जब मैं होसो हवास में आऊं I wonder how I should like you to come to me, मैं विचार करता हूं कि आपको मेरे पास आना चाहिए and offer to put me gently out of my pain और मुझे मेरे कश्ट से धीरे धीरे बाहर निकालना चाहिए कि आज शीन लोगों ने मेरी सहायता करके मेरी दुख को कम कर दिया है, मेरी धरिदता को मिटा दिया है, मेरे जीवन के विस्तार को पंक दे दिया है, तो निश्चत रुब से मुझे बहुत ही सुकून होगा लेख आसा करता है कि इन सरकारों को इन गरीब लोगों को एक ही प्रहार में इनकी गरीवी से मुप्ति दिला देना चाहिए तो कैसे लगी यह आपको फोयम, कमेंड बाक्स में जा करके बचाईएगा, लाइक करिए शेयर करिए मस्त रहिए, पढ़िए, थैंक्स अलाट